हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी स्मार्ट स्टूडियो में। आज हम एनिशेंट हिस्ट्री में कलचुरि चेदि वंश के बारे में पढ़ेंगे। तो चलते हैं सेशन की ओर। कलचुरि चेदि वंश। इतिहास में कलचुरि नाम से अनेक वंश हुए थे। आज हम कलचुरि चेदि वंश को पढ़ेंगे। कलचुरि चेदि वंश की स्थापना कोकल प्रथम ने की थी। कलचुरि चेदि वंश का संस्थापक कौन था? कोकल प्रथम। कोकल प्रथम ने नौवीं सदी में इस वंश की स्थापना की थी। इस वंश की राजधानी त्रिपुरी में स्थित थी, जो वर्तमान में मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में है। इस वंश की राजाओं का राजकीय चिन्ह बैल था। इस वंश के बारे में हमें जानकारी बड़ौदा व उदयपुर अभिलेख से प्राप्त होती है। कलचुरि चेदि वंश का संस्थापक कोकल प्रथम, इस वंश की राजधानी त्रिपुरी में, इस वंश के राजाओं का राजकीय चिन्ह बैल और इस वंश के बारे में हमें जानकारी बड़ौदा व उदयपुर अभिलेख से प्राप्त होती है। यह है कलचुरि चेदि वंश के प्रमुख शासक। कोकल प्रथम इस वंश की स्थापना करता है। उसके बाद शंकरगण युवराज प्रथम शासक हुआ। युवराज प्रथम के बाद दो तीन शासक हुए। उसके बाद गांगेदेव लक्ष्मीकर्ण शासक बनता है। लक्ष्मीकर्ण के बाद तीन चार शासक हुए जो इतने महत्वपूर्ण नहीं हैं। इनके बाद विजय सिंह शासक बनता है। विजय सिंह को कलचुरि चेदि वंश का अंतिम शासक माना जाता है। इन सभी शासकों के बारे में जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट है उनको हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे। मैंने यहाँ इनके शासनकाल नहीं लिखे हैं क्योंकि अलग-अलग बुक और इतिहासकारों ने इनके शासनकाल के बारे में मतभेद है। आप इन शासकों को इनके कार्यों के नाम से याद रखें। कोकल प्रथम। कोकल प्रथम कलचुरि चेदि वंश का संस्थापक था। इसने नौवीं शताब्दी में इस वंश की नींव डाली थी। कोकल प्रथम की राजधानी त्रिपुरी में स्थित थी, जो कि मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में है। कोकल प्रथम का विवाह चंदेल राजकुमारी नट्टा देवी के साथ हुआ था। कोकल प्रथम के बाद शंकरगण शासक बनता है। कोकल प्रथम के अनेक पुत्र के नाम मिलते हैं, जिसमें से उसका सबसे बड़ा पुत्र शंकरगण शासक बना था। इसने अपनी पुत्री का विवाह राष्ट्रकूट नरेश कृष्ण तृतीय के पुत्र जगतुंग के साथ किया था। शंकरगण के बाद युवराज प्रथम शासक बनता है। शंकरगण के दो पुत्रों के नाम मिलते हैं, एक था बालहर्ष और एक था युवराज प्रथम। शंकरगण के बाद युवराज प्रथम शासक बनता है। युवराज प्रथम के दरबारी कवि राजशेखर थे। राजशेखर कन्नौज से इसके दरबार में रहने आए थे। राजशेखर कहाँ से आए थे? कन्नौज से। राजशेखर ने युवराज प्रथम के दरबार में ही काव्य मीमांसा व द्विसाल भंजिका ग्रंथ की रचना की थी। राजशेखर ने काव्य मीमांसा और द्विसाल भंजिका ग्रंथ की रचना की थी। राजशेखर ने युवराज प्रथम को उज्जैनी भुजंग कहा था।
युवराज प्रथम को उज्जैनी भुजंग किसने कहा था? राजशेखर ने। युवराज प्रथम के बाद लक्ष्मणराज, शंकरगण तृतीय, युवराज द्वितीय, कूलंग कोकल द्वितीय शासक हुए, लेकिन यह शासक उतने प्रसिद्ध नहीं थे। इसके बाद गांगेदेव शासक हुआ। गांगेदेव ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की थी। गांगेदेव ने ही लक्ष्मी शैल शैली से निर्मित स्वर्ण सिक्के चलवाए थे। गांगेदेव ने लक्ष्मी शैली से निर्मित स्वर्ण सिक्के चलवाए थे। इसके सिक्कों पर लक्ष्मी की आकृति निर्मित थी। पूर्व मध्यकाल में स्वर्ण सिक्कों के विलुप्त हो जाने के पश्चात गांगेदेव ने ही सर्वप्रथम इसे प्रारंभ करवाया था। इसने बनारस व भागलपुर के राजाओं को परास्त किया था। गांगेदेव के बाद लक्ष्मीकर्ण शासक हुआ। लक्ष्मीकर्ण गांगेदेव का पुत्र था और इसका वास्तविक नाम कर्ण मिलता है। कहीं कहीं इसका नाम कर्णदेव भी मिलता है। इसने बनारस में कर्णमेरु नामक शिव मंदिर और त्रिपुरी के कर्णावती मंदिर का निर्माण करवाया था। लक्ष्मीकर्ण बनारस के कर्णमेरु नामक शिव मंदिर और त्रिपुरी के कर्णावती मंदिर का निर्माण करवाता है। इसने सोलंकी राजा भीम प्रथम के साथ मिलकर मालवा की विजय की थी। लक्ष्मीकर्ण सोलंकी शासक भीम प्रथम के साथ मिलकर मालवा की विजय करता है और धार को बुरी तरह लूटता है। इसका युद्ध बंगाल के पाल शासक नयपाल के बीच भी हुआ था। बंगाल के पाल शासक नयपाल और लक्ष्मीकर्ण के साथ भीषण युद्ध हुआ था। इस युद्ध में किसी की भी विजय नहीं हुई थी, क्योंकि एक जैन विद्वान दीपंकर श्री ज्ञान ने इन दोनों के बीच संधि करवा दी थी। संधि के तहत लक्ष्मीकर्ण अपनी पुत्री का विवाह संधि के तहत लक्ष्मीकर्ण अपनी पुत्री यौवनश्री का विवाह नयपाल के पुत्र विग्रहपाल द्वितीय के साथ करा देता है। लक्ष्मीकर्ण के बाद यशकर्ण, गयाकर्ण, नरसिंह, जयसिंह और विजय सिंह शासक हुए। विजय सिंह इस वंश का अंतिम शासक माना जाता है। विजय सिंह इस वंश का अंतिम शासक था। इसे चंदेल शासक त्रैलोक्य वर्मन ने पराजित किया था। इसके बाद इस साम्राज्य का अंत हो जाता है। Thanks for watching. यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।